भारतीय पुलिस सेवा के वरिष्ठ अधिकारी और खेल विभाग के संचालक पवन जैन खिलाड़ियों की ट्रेनिंग को लेकर काफी सजग नजर आ रहे हैं। उनका कहना है कि कोरोना के समय खिलाड़ियों को ट्रेनिंग और प्रैक्टिस कराने में जो दिक्कतें आई हैं उनको अब खेल विभाग ने दुरुस्त कर लिया है। हमारी कोशिश है कि कोविड के नियमों और प्रोटोकॉल का पालन करके खिलाड़ियों के लिए दोबारा से ट्रेनिंग और प्रैक्टिस शुरू की जाए। ACN Bharat के साथ खास मुलाकात में खेल संचालक ने कहा कि खिलाड़ियों के शारीरिक और मानसिक दोनों पहलुओं पर ध्यान दिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि Madhya Pradesh के उभरते हुए खिलाड़ियों के लिए टैलेंट सर्च पर भी जोर दिया जा रहा है, जिससे उन्हें चिन्हित कर ट्रेनिंग देकर बढ़ावा दिया जा सके। खेल संचालक पवन जैन से बातचीत की हमारी पॉलिटिकल एडिटर Mukta Pathak ने।
खेल प्रेमियों के लिए एक बड़ी सौगात है। दुनिया के सबसे बड़े खेल मेले इस महीने टोक्यो में शुरू होंगे और वैश्विक महामारी से उबर कर हम उस दौर में आ गए हैं जब हम अपने खिलाड़ियों के लिए कामना कर रहे हैं, दुआ कर रहे हैं कि भारत के जो खिलाड़ी ओलंपिक में जा रहे हैं वो वहाँ से स्वर्णिम सफलताएं लेके लौटें। उनके लिए यही कामना कर सकता हूँ कि खिलाड़ी गीत हैं, गालिब की गज़ल हैं, गंगा हैं। खिलाड़ी गीत हैं, गालिब की गज़ल हैं, गंगा हैं, सुनाते जो हमें जनगण, खिलाड़ी वो तिरंगा हैं। उम्मीद है कि टोक्यो के मैदान में तिरंगा लहराए और जो उम्मीद हम कर रहे हैं उस पर हमारे खिलाड़ी खरे उतरें और हमें एक नहीं अनेकों अभिनव बिंद्रा तिरंगे के नीचे जनगण मन की धुन सुनवाते नजर आए।
तो दर्शकों, आपने सुना, हमारे साथ इस वक्त ACN Bharat में हैं पवन जैन जी, जो कि हैं तो आईपीएस और इस वक्त जो हैं वो आ, खेल एकेडमी के डायरेक्टर हैं, लेकिन दिल जो है उनका वो एक कवि का दिल है। कविताएं करते हैं। कवि और आईपीएस, इसका जो मेल है थोड़ा सा रेयर होता है, लेकिन कोमल दिल के हैं, लेकिन हैं आईपीएस। चलिए आज हम इनसे बातचीत करेंगे। सर, आपका ACN Bharat में बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you Mukta ji, thank you.
जैसा कि मैंने कहा कि कोमल हृदय है, कविताएं करते हैं, लेकिन आईपीएस हैं, तो ये बड़ा रेयर कॉम्बिनेशन है सर, ये कैसे मतलब मुमकिन हो पाया?
देखिए, मैंने जब मैं राजस्थान यूनिवर्सिटी में पढ़ता था तो तब जाके मुझे लगा कि सिविल सेवा के माध्यम से प्रयास करना चाहिए और मैंने कोशिश की तो मैं भारतीय पुलिस सेवा में चयनित हुआ और उसके बाद से लगातार Madhya Pradesh में चौंतीस साल हो गए और इस दौर में कहीं मुझे लगा कि मुझे जो चीज़ भी लगी तो मैंने कोशिश भी की लिखने की और जो भी मैंने लिखा वो एक अच्छी कविता के रूप में भी सामने आया, लोगों के बीच में भी सामने आया। तो कहीं ना कहीं कविता की और पुलिस की नौकरी की तालमेल और जुगलबंदी चलती रही।
चलती रही है जुगलबंदी। अब जैसे आप खिलाड़ियों के यहाँ पे आप डायरेक्टर हैं, तो खेल विभाग के लिए कैसी चिंता कर रहे हैं? Madhya Pradesh का जो खेल एकेडमी है, यहाँ से कई खिलाड़ी निकले और कई पुरस्कार भी over the years Madhya Pradesh government में खिलाड़ियों, मतलब Madhya Pradesh के खिलाड़ियों को मिला है। आप क्या नया कुछ कर रहे हैं, कैसे उत्साहित कर रहे हैं, कैसे प्रोत्साहित कर रहे हैं खिलाड़ियों को?
देखिए, Madhya Pradesh में, Madhya Pradesh को खेलों के मामले में देश में आगे लाने में हमारी माननीय खेल मंत्री के बहुत सार्थक प्रयास रहे हैं। उन्होंने 2006 से कल्पना की थी कि Madhya Pradesh में एकेडमी ऑफ एक्सीलेंस हो स्पोर्ट्स की। वो पहली शुरुआत ग्वालियर में महिला हॉकी से हुई, धीरे धीरे सिलसिला चल पड़ा। आज 18 अकादमियाँ पूरे Madhya Pradesh में काम कर रही हैं और इस बार ओलंपिक में भी हमारे खिलाड़ी शूटिंग में, हॉकी में और वाटर स्पोर्ट्स में जा रहे हैं, जिनसे निश्चित रूप से हमें पदकों की भी उम्मीद है। और हमारे खिलाड़ियों ने अभी पिछले सालों में, चाहे वो विश्व कप प्रतियोगिताएँ हों, चाहे वो राष्ट्रीय प्रतियोगिताएँ हों, बहुत बेहतर प्रदर्शन किया है। और दूसरा ये कि हमारे कई जो खेलों के अधोसंरचनाओं के निर्माण हुए हैं, चाहे वो शूटिंग की हो, चाहे वो राइडिंग की हो, चाहे वो हॉकी की हो, चाहे वो वाटर स्पोर्ट्स की हो, भारत सरकार ने भी और साई ने भी उनको एक्सीलेंस सेंटर के रूप में मान्यता दी है। हम लोगों ने पिछले कई सालों में देश के बहुत जो नामी गिरामी कोच हैं उनकी सेवाएँ ली हैं, वो एकेडमी में निरंतर हमारे खिलाड़ियों को तराश रहे हैं। टैलेंट सर्च के माध्यम से हमने खिलाड़ियों को चयनित किया है। हमारे यहाँ 500 से अधिक खिलाड़ी Bhopal, जबलपुर, ग्वालियर और शिवपुरी की अकादमियों में रह के अपनी खेल की प्रतिभाओं को और निखार रहे हैं। और निश्चित रूप से Madhya Pradesh में खेलों में एक बड़ी पहचान देश में बनी है। और यही कारण है कि भारत सरकार ने भी खेलो इंडिया 2022 के लिए सैद्धांतिक रूप से Bhopal में आयोजन करने का निर्णय लिया है। और जैसे ही ये सारी चीज़ें प्रक्रिया पूरी हो जाती है तो शायद इसकी घोषणा भी शीघ्र में भारत के खेल मंत्री Bhopal आकर करेंगे। और निश्चित रूप से खेलो इंडिया भारत के मिनी ओलंपिक होते हैं, उसमें प्रदेश के खिलाड़ियों को देश में और दुनिया में अपना नाम करने का एक सुनहरा अवसर मिलेगा। तो मैं मानता हूँ कि काफ़ी कुछ किया गया है पिछले 10-12 साल में। और निश्चित रूप से जैसे मैंने कहा कि सबके मन में एक ललक होती है कि हम लोग अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं में और ज़्यादा बेहतर करें। हम लोग उस अनुपात में अब तक ओलंपिक में और विश्व कप प्रतियोगिताओं में नहीं कर पाए हैं, लेकिन मुझे उम्मीद है कि जिस तरह का माहौल देश में आया है खेलो इंडिया की योजना के माध्यम से, टारगेट ओलंपिक पोडियम के माध्यम से, Madhya Pradesh में इन अकादमियों की संरचनाओं के माध्यम से, और कोरोना काल ने हमें सिखाया भी है कि खेल है तो आपका इम्यून सिस्टम बेहतर होगा, आप किसी भी तरह की महामारी को कंट्रोल में कर सकते हैं। दूसरी बात यह कि अवसाद से निकलने में मैं मानता हूँ कि खेलों से बड़ी भूमिका और किसी की नहीं है। जब आप कहीं व्यथित होते हैं तो स्ट्रेस जिसको कहते हैं, आज साइंस भी और रिसर्च भी इस बात को प्रतिपादित करती है कि स्ट्रेस बस्टिंग के लिए, तनाव दूर करने के लिए, अवसाद से बाहर निकलने के लिए योग और खेल की आपके जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका है। तो मैं समझता हूँ कि अब महामारी के बाद के दौर में फिर से लोग खेलों की तरफ आएंगे, मैदानों की तरफ आएंगे। हम लोग भी चाहते हैं कि टैलेंट के माध्यम से सर्च हम उनकी एक बड़े अभियान के रूप में करें, टैलेंट की सर्च करें और उन्हें अपनी अकादमियों में नए खिलाड़ियों को भी मौका दें ताकि वो हमारे कोच के साथ बेहतर सुविधा और प्रशिक्षण के साथ, हमारा जो स्पोर्ट्स साइंस सेंटर है वो हिंदुस्तान के सबसे आधुनिकतम साइंस सेंटर में से एक है और जो भी नई टेक्नोलॉजी आ रही है पूरी दुनिया में, कोशिश कर रहे हैं कि हमारे खिलाड़ियों को उसको लाभ मिले, वो अपनी प्रतिभाओं को और बेहतर कर सकें।
जी, आपने अभी बहुत ही विस्तार में पूरा बताया। एक अच्छी बात इसमें जो बताई आपने, कोरोना का हम लोगों ने दो लहर देख लिया और आपने कहा कि खेलते रहेंगे तो इम्यूनिटी डेवलप होगी, तो उसको लेकर कुछ अलग से आप लोगों ने कुछ योजना बनाई है? जैसे खिलाड़ियों की ट्रेनिंग तो खिलाड़ी तो कर रहे होंगे, लेकिन लोगों को भी इसमें जोड़ पाए, खेल विभाग ऐसा कुछ किया है?
हम लोगों ने ये सोचा है कि केवल खेल विभाग ही नहीं और इसमें शासन के और विभागों की भी भूमिका है। तो अभी हमने माननीय मुख्यमंत्री महोदय से अनुरोध किया था उनकी समीक्षा बैठक में कि जैसे दूसरे और सरकारी विभाग हैं जिसमें नगरीय प्रशासन है, स्कूल शिक्षा है, उच्च शिक्षा है, तकनीकी शिक्षा है, आदिम जाति कल्याण विभाग है, पंचायत एवं ग्रामीण है, उनके भी अपने खेल मैदान हैं, उनके भी अपने खेल परिसर हैं, उनके भी अपने आवासीय विद्यालय हैं। तो हम लोग सब मिल के समन्वित प्रयास करें। तो जो भी हमारी खेल सुविधाएं हैं उनका और हम कैसे नवीनीकरण कर सकते हैं और कैसे आधुनिकतम बना सकते हैं, कैसे हम लोग बेहतर कोच ले सकते हैं, तो उसकी एक अंतर विभागीय समिति मुख्य सचिव की अध्यक्षता में बनी है और शीघ्र ही उसकी बैठक होगी। तो हम लोग उस योजना पर भी काम कर रहे हैं। दूसरी चीज़ हम लोग ये कर रहे हैं कि कहीं ना कहीं योग और खेल, अब अगले हमारे जो खेलो इंडिया हो रहे हैं इस साल हरियाणा में, उसमें योग को भी शामिल खेलों के रूप में किया गया। योग हमारी भारतीय पद्धति के प्राचीनतम खेल हैं और मैं समझता हूँ कि शरीर के निरोग रखने में उनकी बड़ी भूमिका है। तो योग और खेल के माध्यम से जो अभी अनुभव रहे हैं लोगों के कोरोना काल में कि जिन लोगों ने भी प्राणायाम आसन किए उनको लंग्स को इन्फेक्शन से बचाने में कारगर रहे। तो मेरा ये भी मानना है कि अगर आप योग से जुड़ेंगे, खेल से जुड़ेंगे तो किसी भी तरह की बीमारी या तो आपको होगी नहीं, अगर होगी तो आपका नुकसान नहीं होगा।
बहुत अच्छी बात आपने कही कि खेलते रहिए, योगा करते रहिए, तो उससे कम से कम आप बीमारी से कम, बीमारी आपको उतना उसका इफ़ेक्ट नहीं आएगा। और आपने कई बातें बताई, खेलो इंडिया का बताया जो होने वाला है Madhya Pradesh में, और Madhya Pradesh में जो खेल मंत्री के पूरा जो कार्यकाल रहा है उसमें खेल को प्रोत्साहन भी मिला है, अवार्ड्स भी मिला है। आप अपने लेवल पे क्या कर रहे हैं, मतलब आपने क्या नया किया?
देखिए, मैंने कहा ना कि ये निरंतरता से काम करने की है। क्योंकि मैं जब से आया हूँ तब से अब तक हम लोग पहली लहर से दूसरी लहर तक आए हैं, तो निश्चित रूप से बहुत गंभीर समय था। तो सबसे पहले तो हमारा काम यही था कि हम अपने खिलाड़ियों को सुरक्षित रखें। हमने धीरे धीरे करके चरणबद्ध तरीके से पहले दौर में अपनी अकादमियाँ खोली थी और फिर हम दूसरी लहर की समाप्ति के बाद कल से ही हमने अपने बोर्डिंग के खिलाड़ियों को बुलाना प्रारंभ किया है। तो अभी तो हमें ये है कि हमें खिलाड़ियों को उनके मूल स्वरूप में वापस लाना है, क्योंकि निश्चित रूप से चौदह महीने में उनकी ट्रेनिंग बहुत सफ़र हुई है, बहुत सारे उनके टूर्नामेंट रद्द हो गए हैं, उनको कंपटीशन का जितना अनुभव होना चाहिए था वो नहीं मिला है। तो पहले तो हम ये चाहते हैं कि वो फिर से पुरानी लय में लौटें, पहली बात तो ये। और हम लोग दो साल से टैलेंट सर्च नहीं कर पाए, तो मैं चाहूँगा कि एक बड़े विस्तृत रूप पर, व्यापक रूप में, जिसमें हम लोग स्कूल शिक्षा विभाग का, आदिम जाति कल्याण विभाग का और सभी विभागों का समन्वित प्रयास करें कि Madhya Pradesh का जो बेस्ट टैलेंट है उसको हम छाँटें। और तीसरी चीज़ जो हम लोग सोच रहे हैं कि वो ये है कि इन खिलाड़ियों को रोज़गार के अवसर भी दें। तो एक नई चीज़ जो आई है कि हमारी मंत्री जी के और माननीय मुख्यमंत्री जी के सहयोग के कारण ये संभव हुआ है कि Madhya Pradesh के खिलाड़ियों को Madhya Pradesh पुलिस में सीधे नौकरी मिलेगी उनके खेल के प्रदर्शन के आधार पर। प्रतिवर्ष पचास आरक्षक बनाए जाएंगे राष्ट्रीय खेलों में जो विजेता रहेंगे वो, और जो अंतर्राष्ट्रीय खेलों में जीतेंगे उनको उपनिरीक्षक के पद पर जो है नियुक्ति दी जाएगी। उनकी अगर वो शैक्षणिक योग्यताएं पूरी करते हैं, उनके रिटर्न और इंटरव्यू नहीं होंगे, उनकी खेल की योग्यता के। तो ये एक बड़ी पहल Madhya Pradesh शासन ने की है। तो हम तीनों चीज़ करना चाहते हैं। एक तो खिलाड़ी अपनी पुरानी लय में लौटें, हम नए जो है टैलेंट की पूरे Madhya Pradesh में तलाश करें, फिर उन्हें तराश कर अंतर्राष्ट्रीय मुकाबलों के काबिल बनाएं। और तीसरी चीज़, ये खिलाड़ी जो हमारे साथ आते हैं उनको ये मन में संशय ना रहे कि उन्होंने खेलों को अपना करियर बनाया है, तो खेलों के माध्यम से भी वो अपनी करियर का मौका चुन सकते हैं। उस पर हम लोग उनके पर्सनैलिटी डेवलपमेंट को लेके भी काम कर रहे हैं और मुझे लगता है कि धीरे धीरे करके हम लोग इसमें आगे बढ़ेंगे।
ये बहुत अच्छी बात आपने बताई, क्योंकि यही कहा जाता था ना पहले कि खेलोगे कूदोगे तो होगे ख़राब, तो आप लोगों ने रोजगार के अवसर उनके लिए अलग से जो है वो मुहैया करा दिया है, तो उसके बाद नेचुरली खिलाड़ी फिर पूरे अपने मन से जो है वो खेल पे ध्यान देगा। आपने कोरोना की बात की, तो किस तरह की तैयारी आपने कहा जैसे कि टूर्नामेंट्स रद्द हो गए, प्रैक्टिस नहीं कर पा रहे थे खिलाड़ी, तो कहीं ना कहीं उनको दिक्कतें तो आ रही होगी, लेकिन आप लोगों ने अब चूंकि खोला है तो अब किस तरह की उनको सुविधाएं और क्या उसमें नियम बनाए हैं आपने?
देखिए, निश्चित रूप से ये महामारी पूरी दुनिया के लिए असाध्य रूप में आई है और धीरे धीरे करके इसके जो भी प्रोटोकॉल हैं, जो भी इसके मानक हैं हमारे राज्य शासन के, हमारे स्वास्थ्य मंत्रालय के, उन सबको हम लोग लागू करते हुए यहाँ पर हमने खेलों को फिर से प्रारंभ किया है। जब कोविड काल में ये बच्चे अपने घरों में थे तब भी हमने उनकी ऑनलाइन क्लासेस, फिटनेस की और योगा की चालू रखी थी। निश्चित रूप से खेल के मैदान के बिना वो प्रैक्टिस तो नहीं कर सकते, लेकिन आ, कम से कम अपने आप को लय में रख सकते थे। और अब हम धीरे धीरे करके उनके फिर से सारे जो उनके फिजिकल फिटनेस के टेस्ट कर रहे हैं, उनकी डाइट का हम लोग प्लान कर रहे हैं। इसके अलावा हमने एक काम ये किया कि स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट जोड़े हमने, जो देश की बड़ी स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट हैं, डॉक्टर संजना किरण, जो अभिनव बिंद्रा फाउंडेशन के साथ भी काम कर रही हैं, वो हमारी भी चीफ साइकोलॉजिस्ट हैं। तो इन खिलाड़ियों के मेंटल वेलनेस पर हमने काम किया। जब ये अपने घरों में थे या एकेडमी में थे तो ये तनाव में ना आए, ये नर्वस ना हो, इनमें अवसाद ना आए, तो उसके लिए हम लोग निरंतर काम करते रहे। और अब भी जब ये खिलाड़ी लौट कर आ रहे हैं तो जो भी सुरक्षा के मानक हैं, हमने इनके R T P C R test पहले से कराए हैं, रेगुलर हम लोग यहाँ पे रैपिड टेस्ट इनके कराएंगे। वैक्सीनेशन हमने सारे खिलाड़ियों का जो अठारह प्लस के हैं उनका करा लिया है। और जो जो सुरक्षा के मानक हैं कि जो भी यहाँ पे हो सकती है उनकी थर्मल स्क्रीनिंग, उनकी डेली ऑक्सीटोमीटर से चेकिंग, और खिलाड़ियों के साथ निरंतरता के साथ हम लोग संवाद भी कर रहे हैं ताकि वो अनुशासन में रहें। क्योंकि युवा हैं, कई बार वो बीमारी और महामारी के स्वरूप को नहीं पहचानते हैं, तो निश्चित रूप से हमारे कोचेज़ और अधिकारियों के लिए एक बहुत कहिए असाध्य कार्य है। लेकिन हमने पहले फेज़ के बाद सात महीने तक खिलाड़ी रहे और काफ़ी हम लोगों ने सुरक्षित रखा। दूसरी लहर के आने पर कुछ संक्रमित हुए तो हमने उनका प्रॉपर आइसोलेशन करते हुए इलाज भी किया। सारे खिलाड़ी फिर स्वस्थ हो गए थे। फिर हमने उनको समर ब्रेक दिया क्योंकि महामारी लगातार बढ़ रही थी और उस वक्त खेल को लॉकडाउन में बंद करना पड़ा था। लेकिन अभी वो फिर से लौटे हैं, खेल के मैदान पर रौनक लौटी है, खिलाड़ी अपनी पुरानी लय में लौटे हैं। हम कोशिश करेंगे कि वो उस मुकाम तक पहुँचें जिसके लिए वो यहाँ हैं।
जी बिल्कुल, आपने बहुत अच्छी बात बताई कि मेंटल वेलनेस पर भी ध्यान दे रहे हैं, क्योंकि वाकई में ये जो दो साल का पीरियड रहा लॉकडाउन का, इससे फिजिकल के साथ साथ मेंटल इम्बैलेंस भी देखने में आया है। आपने ACN Bharat को अपना समय दिया, इतनी अच्छी बातचीत की, बहुत बहुत धन्यवाद। और मैं चाहूँगी जाते जाते ACN Bharat के दर्शकों के लिए दो लाइन अपनी कुछ, जो कि मैंने आपको कहा था कि आप इतने कोमल हृदय के हैं, पोइट्री करते हैं, तो कुछ सुना दें।
देखिए, मैं खिलाड़ी हूँ और खेल प्रेमी हूँ, तो हमेशा ये कल्पना करता हूँ कि हिंदुस्तान के खेल के मैदानों का परिदृश्य बदले, लोग खेलों से जोड़ें। पहले हम लोग जब घर के बाहर खेला करते थे तो हमारे पेरेंट्स हमें पकड़ कर लाते थे कि बेटा पढ़ ले। लेकिन अभी इस दौर में जब बच्चे बहुत ज़्यादा स्क्रीन पर काम करते हैं, मोबाइल पर, लैपटॉप पर, तो पेरेंट्स चाहते हैं कि वो खेल के मैदान में जाएं। तो मैं एक छोटी सी कविता के माध्यम से अपनी बात रखता हूँ कि हिंदुस्तान में हिंदुस्तान में हर सुबह बच्चा रोता है, नौजवान सोता है और बूढ़ा खांसता है। मैं चाहता हूँ हिंदुस्तान में ऐसी सुबह जब ये बच्चा रोएगा नहीं, अपने दादा की उंगली थाम कर खेल के मैदान पर जाएगा और ये नौजवान ये नौजवान सोएगा नहीं, खेलों के माध्यम से अपना कैरियर बनाएगा और ये बूढ़ा खांसेगा नहीं, खिलखिलाएगा, अपने बच्चे और बेटों के खेलों के किस्से सारी दुनिया को बताएगा।
क्या बात है, क्या बात है, बहुत गज़ब। तो सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने ACN Bharat से बातचीत।
Thank you thank you.
तो ये थे पवन जैन जी, जो कि हैं तो आईपीएस ऑफिसर, लेकिन दिल जो उनका धड़कता है वो एक पोएट का दिल है जो धड़कता है। और उन्होंने कहा कि ये जिस तरह का लॉकडाउन था, कोरोना का समय था, उसमें जो है Madhya Pradesh के खिलाड़ियों को कई दिक्कतें आई, लेकिन खेल विभाग ने फिज़िकल के साथ साथ उनके मेंटल वेलनेस की भी पूरी जो है उसकी उसके उपचार की तैयारी कर ली है। ACN Bharat के लिए Bhopal से कैमरामैन ओबेस के साथ Mukta Pathak.